nagpur संभागीय राजस्व खेल एवं सांस्कृतिक प्रतियोगिता का शुभारंभ शनिवार को मानकापुर संभागीय खेल परिसर में आयुक्त विजयलक्ष्मी बिदारी ने किया। इस अवसर पर संभागीय आयुक्त विजयलक्ष्मी बिदारी ने आशा व्यक्त की कि खेल और सांस्कृतिक उत्सवों और इस तरह की सभाओं के माध्यम से तनाव कम होना चाहिए और राजस्व विभाग को खेलकूद और तनाव मुक्त कर्मचारियों के रूप में जाना जाना चाहिए।
इस अवसर पर collector doctor Vipin Itankar, Gadchiroli collector Sanjay Meena, Bhandara collector Yogesh Kumbhejkar, Nagpur ग्रामीण पुलिस अधीक्षक विशाल आनंद, जिला परिषद के मुख्य कार्यकारी अधिकारी सौम्या शर्मा, अपर कलेक्टर आशा पठान, राजस्व उपायुक्त Milind Salve, resident deputy collector Vijaya Bankar, खेल उपनिदेशक शेखर पाटिल, जिला खेल अधिकारी पल्लवी धातक, एनसीसी कर्नल विशाल मिश्रा, राजस्व विभाग की विभिन्न संस्थाओं के पदाधिकारी मुख्य रूप से मंच पर मौजूद रहे। राजस्व विभाग में काम पहले की तुलना में बढ़ गया है और नई सूचना प्रौद्योगिकी के युग में व्हाट्सएप और ईमेल के उपयोग के कारण सभी को तुरंत जवाब देना पड़ता है और काम करना पड़ता है। ऐसे मामलों में एकीकरण खेल और कला शो, सांस्कृतिक कार्यक्रम तनाव को कम करने में मदद करते हैं। विजयलक्ष्मी बिदरी ने कहा कि कर्मचारियों से तनाव राहत कार्यक्रम में सक्रिय रूप से भाग लेने की अपील की गई है। कलेक्टर डॉक्टर विपिन इटनकर ने परिचय में खेलकूद व सांस्कृतिक प्रतियोगिताओं के आयोजन की जानकारी दी। कोरोना के बाद पहली बार हो रहे इस टूर्नामेंट में इक्यासी खेलकूद व सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया गया है। तीन दिवसीय इस आयोजन में विभाग के करीब 1200 से 1500 राजस्व अधिकारी व कर्मचारी उपस्थित रहेंगे। सभी प्रतियोगिताओं का आयोजन मानकापुर स्थित संभागीय खेल परिसर में किया जाएगा और क्रिकेट मैच वीसीए स्टेडियम में किया जाएगा। उन्होंने बताया कि nagpur नगर निगम के स्विमिंग पूल में मैदानी व तैराकी प्रतियोगिता का आयोजन भी किया जाने वाला है। इस मौके पर संभागीय राजस्व कर्मचारी संघ के राजू धांडे, विदर्भ पटवारी महासंघ के संजय अनवने ने भी विचार व्यक्त किए। INBCN NEWS के लिए राजकुमार मोहड़ के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।